हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran shahppuri और यह है साप्ताहिक राशिफल। कमिंग वीक का राशिफल शुरू करने से पहले आप सब लोगों को बताना चाहती हूं कि मैंने गिव अवे रखा हुआ है और ये give away last two three week से ऑन है और दिसंबर एंड तक रहेगा। तो जिन भी लोगों ने मिस किया है या जो भी लोग पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आपको दो तीन बहुत ही इजी स्टेप्स मिलेंगे जिनको फॉलो करके आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और गिव अवे में हमारे पास बहुत ही beautiful highly energise crystal bracelets हैं। एंड येस, जो भी लास्ट वीक के विनर्स हैं, I hope कि आप लोगों को आपका गिफ्ट मिल गया है और नीचे कमेंट सेक्शन पे हमें ज़रूर बताएं कि आपको गिफ्ट कैसा लगा, आपको मिला कि नहीं मिला, और अगर आप पिक्चर क्लिक करके हमें देते हैं तो और अच्छा लगेगा। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये थर्टीएथ नवंबर से लेकर फिफ्थ दिसंबर तक की आपकी टारो रीडिंग्स हैं और टारो प्रेडिक्शंस हैं। तो Aries, आप लोगों के लिए देखें कि ये वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो हमारे पास इन जनरल के लिए कार्ड है जर्नी बाय मूनलाइट, जो कि बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। प्रोफेशनल लाइफ के लिए कार्ड है लाइट, पर्सनल लाइफ के लिए कार्ड है अबंडेंस एंड लकी कलर आप लोगों के लिए है rust, that is base chakra. तो Aries, यहाँ पे तीनों ही फ्रंट्स के लिए बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स हैं। इनफैक्ट अगर मैं लास्ट वीक का रिकॉल करूँ तो मुझे लगता है कि लास्ट वीक भी आपके बहुत अच्छे कार्ड्स थे। इन जनरल के लिए मेरे ख्याल से इन्फिनाइट अबंडेंस का कार्ड था और कहीं वैसी ही एनर्जीज इस वीक भी कंटिन्यू कर रही हैं। देखिए यहाँ पे इन जनरल के लिए जर्नी बाय मूनलाइट का कार्ड हमें कहता है बिलीव इन मैजिक। तो सबसे पहली चीज़ Aries, ये कार्ड आपको रिमाइंड करा रहा है कि मैजिक उन्हीं के साथ होता है जो मैजिक में विश्वास करते हैं। तो पीछे किसी भी चीज़ को लेके अगर आप बहुत ज़्यादा परेशान हुए हैं, आपने उम्मीद छोड़ी है, आपको ऐसे लगता था अब तो आपको वो चीज़ मिल ही नहीं सकती, अब तो कोई पॉसिबिलिटी ही नहीं है, आपने you know उस चीज़ से एक्सपेक्टेशन ही छोड़ दी, तो उससे रिलेटेड कोई पॉसिबिलिटी इस वीक आ सकती है, कोई उम्मीद, कोई होप जाग सकती है। कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि उनको वो चीज़ मिल रही है। देखिए मैजिक का मतलब ये नहीं है कि कोई बहुत बड़ा चमत्कार हो रहा है। मैजिक का मतलब सिर्फ ये है कि जिसके लिए शायद आपने उम्मीद छोड़ी थी उससे रिलेटेड कोई उम्मीद आ रही है, पॉसिबिलिटी, या फिर अगेन मैं कहूँगी कि वो चीज़ आपको मिल रही है। और इन जनरल भी देखिए Aries, क्या होता है कि हमारे आसपास ही मैजिक हो रहा है, लेकिन जब तक जो चीज़ें हमें मिल जाती हैं हमें उनकी इम्पोर्टेंस नहीं होती है और हम उसमें मैजिक नहीं देख पाते। देखिए जो हम ब्रीथ कर रहे हैं वो इन इटसेल्फ बहुत बड़ा मैजिक है। और लॉकडाउन से पहले हम लोगों को नहीं ये रियलाइजेशन थी कि किसी भी लव्ड वन को बिना सोचे समझे हक करना, उसके पास बैठ के you know care free होके गपशप करना कितना बड़ा मैजिक है और कितनी बड़ी ब्लेसिंग्स हैं। तो अगेन मैं कहूँगी कि थोड़ा सा आपका नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड हो रहा है या किसी भी चीज़ को लेके इन जनरल आप परेशान हो रहे हैं, तो प्लीज़ सबसे पहली चीज़ तो आप इसमें विश्वास रखें कि मैजिक होता है और हर चीज़ पॉसिबल है और जो चीज़ें बहुत अच्छी हो रही हैं आपकी लाइफ में आप उस पर फोकस करें। और यहाँ पे देखिए प्रोफेशनल लाइफ के लिए भी लाइट का कार्ड है और ये कार्ड मुझे कहता है कि किसी भी तरीके की हैप्पीनेस, जॉय या सक्सेस आपकी प्रोफेशनल लाइफ या प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड किसी भी फील्ड में आ सकती है। और हो सकता है पीछे किसी भी चीज़ को लेके आप बहुत कंफ्यूज हो रहे थे, एक क्लैरिटी नहीं थी, मेंटल कॉन्फ्लिक्ट चल रही थी, तो कहीं वो भी इस वीक ठीक होती हुई दिख रही है, आपको एक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है। कुछ Aries के लिए लिटरली हो सकता है कि एक नई बिगनिंग आपकी प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड किसी भी एरिया में हो रही है। इन जनरल बहुत ही पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड आपका मुझे दिख रहा है। बहुत ज़्यादा अगेन मैं बोलूँगी कि एक खुशी, एक हैप्पीनेस भी आप लोगों के लिए दिख रही है आपकी प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड। और यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई नई बिगनिंग हो रही है, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि उनको बहुत ज़्यादा एक अप्रिसिएशन, एक रिकग्निशन मिल रही है, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि सिंपली वो अपनी नॉलेज या अपनी स्किल्स अपनी प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड अपडेट कर रहे हैं और उसकी वजह से थोड़ा सा हैप्पी हैं। और यहाँ पे देखिए पर्सनल लाइफ के लिए भी अबंडेंस का कार्ड है, अगेन बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। और यहाँ पे अबंडेंस का कार्ड अगेन वही चीज़ बोलता है कि जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं उससे ज़्यादा आपको इस वीक अपनी पर्सनल लाइफ में मिल सकता है। एक स्टेबिलिटी आ सकती है, एक सिक्योरिटी आ सकती है, क्योंकि ये देखिए अबंडेंस पेंटिकल्स का कार्ड है टैरो में, तो फाइनेंशियल या मनी रिलेटेड कोई गेन हो सकता है, या सिंपली हो सकता है आप अपने लव्ड वंस को कोई गिफ्ट दे रहे हैं, आपके लव्ड वंस आपको कोई गिफ्ट दे रहे हैं, आप उनके साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं, या इन जनरल you know एक बहुत ही हैप्पीनेस, जॉय ओवरऑल मुझे इस वीक में दिख रही है। और लकी कलर आप लोगों के लिए है रस्ट। और बेस चक्रा का कार्ड हमें कहता है कि इस वीक थोड़ी सी ग्राउंडिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और देखिए यहाँ पे भी हाई एनर्जी लेवल और एंथुजियाज्म के कार्ड्स हैं, तो उस हिसाब से भी थोड़ी सी ग्राउंडिंग इस वीक करना इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। और इसके लिए अगर आप फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं या सिंपली गार्डन में वॉक करते हैं तो वो भी काफ़ी हेल्प करेगा। और जो दिन आप लोगों के लिए इस वीक अच्छा है वो है ट्यूसडे। तो ये थी Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और मुझे नीचे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि आपके साथ कितना रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।